Welcome to the channel students. तो आज हम इस वीडियो में National Education Policy के बारे में अच्छे से एक्सप्लेन करने वाले हैं। इसके सभी की पॉइंट्स मैं आपको समझाऊंगा कि क्या-क्या School Education में एंड क्या-क्या जो हमारी Higher Education में इस National Educational Policy में दिया गया है, उसके बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखें, इसमें आपको सभी इंपॉर्टेंट बातें इसके बारे में अच्छे से समझाई जाएंगी। तो सबसे पहले है दिस एजुकेशन पॉलिसी जो है वो 34 ईयर के बाद हमारे देश में एजुकेशन पॉलिसी को रिप्लेस किया गया है। इससे पहली जो पॉलिसी थी उसका नाम था नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन, जो कि 1986 में आई थी, ठीक है, जिसको के बाद में अपडेट किया गया था 1992 में। उसके बाद अब 2020 में, ठीक है, 2020 में 29 जुलाई को हमारी National Education Policy को अप्रूव कर दिया गया है। ये पॉलिसी बनाकर लॉन्च हो चुकी थी, 2-3 साल हो चुके हैं। इसके लिए बहुत सारी सुजेशन भी हमसे ली गई थी, बट इसे अप्रूव जो किया गया है वो इसको 29 जुलाई 2020 को किया गया है, ठीक है। सो, ये जो National Education Policy है इसे टोटल 22 डिफरेंट लैंग्वेजेस एंड साथ में ऑडियो बुक्स में सभी के लिए अवेलेबल किया जाएगा, ताकि सभी इसे जो है वो अच्छे से रीड कर सकें और इसे अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकें, ठीक है। तो हम सबसे पहले बात करते हैं कि School Education में क्या-क्या इस जो National Education Policy में हमें बताया गया है। सबसे पहला है कि 100% gross enrolment ratio in schools education by the 2030। Government का ये मानना है कि हमें 2030 तक 100% ग्रोस इनरोलमेंट रेशियो अपना बनाना है। ग्रोस इनरोलमेंट रेशियो का मतलब क्या होता है कि किसी देश में टोटल जितने स्टूडेंट्स हैं उनमें से कितने स्टूडेंट इनरोल होते हैं, मतलब कितने स्टूडेंट एक्चुअल में स्कूल को ज्वाइन करते हैं, उसको जो हमारे इंडिया का एम है कि 100% तक उन्होंने पहुंचाना है अगले 10 सालों में। तो इसके अंडर उन्होंने ये अनुमान लगाया है, ये हमें बताया है कि दो करोड़, टू करोड़ जो स्कूल, स्कूल गोइंग चिल्ड्रन हैं उनको वापस स्कूल में लेकर आना है। अगर ये 2 करोड़ चिल्ड्रंस वापस स्कूल आ जाते हैं, मेन स्ट्रीम में आ जाते हैं, तो इनका जो ग्रोस इनरोलमेंट रेशियो यानी कि ger है वो हमारा 100% हो जाएगा, ठीक है। तो आपको सबसे पहले तो इस टर्म को अंडरस्टैंड करना है, gross enrolment ratio. Gross enrolment ratio क्या है? रेशियो है कि जो एक्चुअल में कितने बच्चे इनरोल होते हैं टोटल स्टूडेंट्स में से, टोटल देश में जितने भी बच्चे हैं उनमें से, ठीक है, कितने एक्चुअल में स्टूडेंट बनते हैं।
नेक्स्ट है कि education to get six percent of the GDP, ठीक है, जो कि इस वक्त है four point four three percent including state and the central government, इसको बढ़ाकर सिक्स परसेंट बनाना है, जीडीपी का सिक्स परसेंट हिस्सा एजुकेशन को जाना चाहिए, ठीक है। Government to set up a national technology firm to impart knowledge online, online knowledge को इंक्रीज करने के लिए नेशनल टेक्नोलॉजी फॉर्म बनाई जाएगी, एनटीएफ। इनकी शॉर्ट फॉर्म्स भी आपको याद रखनी है, NTF. New system of education बनाया गया है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, जिसमें कि अब क्या होगा, टेन प्लस टू सिस्टम जो कि नॉर्मली हमारा यूज़ होता है, ठीक है ना, टेंथ क्लास उसके बाद दो साल की स्टडी होती है, उसको चेंज कर कर अब इसको फोर डिफरेंट पार्ट्स में ब्रेक किया गया है, five plus three plus three plus four, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि हमारे लिए अब थ्री इयर्स की स्टडी होगी प्लस बारह साल की स्टडी, ठीक है ना, थ्री ईयर होगी प्री स्कूलिंग और बारह साल की होगी स्कूलिंग, ठीक है। सभी गवर्नमेंट स्कूल्स में आपको इसके बारे में तो पता होगा कि प्राइवेट स्कूल्स में तो ऑलरेडी ये ही रूल अप्लाई हुआ हुआ है सभी जगह पर, ठीक है, बट गवर्नमेंट स्कूल्स में ज़्यादातर ये रूल अभी नहीं अप्लाई हुआ था, तो वहाँ पर भी प्री स्कूलिंग के जो हैं वो हमारे पास थ्री इयर्स की स्टडी होगी, ठीक है, जिसमें कि फर्स्ट फाइव इयर्स जो हैं, ठीक है ना, ये जो है फाइव वाला पार्ट, इसमें क्या होगा कि first five years of the school includes three years of the pre primary या फिर आंगनवाड़ी स्कूल, ठीक है, and the classes one and class two, ठीक है ना, class one and class two, class two तक हो जाएगा फाइव ईयर, अगले जो होंगे तीन साल अगली होंगी क्लासेस, ठीक है, थर्ड टू फिफ्थ, ठीक है, इसके बाद होगी जो उसके अगले होंगे थ्री इयर्स, उनमें होंगी क्लासेस सिक्स टू एट, इसको हम बोलेंगे मिडल एज, अ, स्टेज, ठीक है, एंड जो आखिर के फोर इयर्स होंगे वो होगी हमारी secondary stage, that is the classes nine to twelve, ठीक है। तो मतलब जो इसमें बेसिकली जो सबसे बड़ा चेंज हुआ है वो है ये थ्री इयर्स की प्री प्राइमरी स्कूलिंग, जो कि बहुत सारी इंडिया की स्टेट्स में अप्लाई भी हुई हुई है, बट अब पूरे इंडिया में ये चीज़ अप्लाई होगी, ठीक है। Coding from class six, class six से ऑप्शन दिया जाएगा, ठीक है, स्टूडेंट्स जो हैं वो कोडिंग को भी चूज कर सकते हैं, ठीक है। So mathematical thinking and scientific temper to be part of the course, government ने ये कहा है कि मैथमेटिकल थिंकिंग बच्चों के कोर्स का एक पार्ट होना चाहिए। So students can opt for the courses as per their choice, ठीक है। So student to be allowed to take up coding from class six, वो क्लास सिक्स से ही कोडिंग को चूज कर सकते हैं, जिसका कि बहुत ही अच्छा एक स्टूडेंट्स के लिए अपॉर्चुनिटी बनेगी, उनकी एक स्किल इंप्रूव होगी और वो जो आगे जाकर इस फील्ड में बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर सकेंगे, ठीक है, ये एक बहुत अच्छी बात है।
बोर्ड एग्ज़ाम पैटर्न चेंज किया जाएगा। बोर्ड एग्ज़ाम्स का पैटर्न अभी कुछ डिफाइन नहीं हुआ है, बाद में डिफाइन होकर आएगा, बट अभी उन्होंने ये बताया है कि काफ़ी बड़ा इसमें चेंज होगा। सभी एग्ज़ाम, सभी कोर्सेज जो हैं वो टू लैंग्वेजेस में अवेलेबल होंगे सभी कोर्सेज। एंड जो बोर्ड एग्ज़ाम्स हैं अक्रॉस द स्टेट्स आल्सो, ठीक है, स्टेट्स के लिए भी ये है स्पेशल, वो नॉलेज एंड एप्लीकेशन के बेस्ड प्रिपेयर होने चाहिए एंड उसमें objective and descriptive both type का मटेरियल होना चाहिए, ठीक है। Knowledge and application based states को भी ऐसे ही पेपर बनाने पड़ेंगे, ठीक है। रिपोर्ट कार्ड्स जो होंगे, ठीक है, जो हमारे बच्चों के रिपोर्ट्स कार्ड होंगे, report card to have assessment by the teacher and the peers, ठीक है। टीचर्स एंड जो भी स्टूडेंट्स की एज के लोग होंगे वो उनके जो है रिपोर्ट कार्ड्स की असेसमेंट को देख सकते होंगे। एंड एआई बेस्ड असेसमेंट बनाई जाएगी, ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड असेसमेंट बनाई जाएगी। And assessment reforms with 360 degree holistical progress card, एक इसमें 360 डिग्री होलिस्टिकल प्रोग्रेस कार्ड बनाया जाएगा, tracking the student progress for achieving learning outcomes, जिसके के स्टूडेंट की प्रोग्रेस को हम देख सके हमेशा के लिए, ठीक है। एक 360 डिग्री होलिस्टिकल प्रोग्रेस कार्ड बनाया जाएगा, ओके। तो प्लीज़ इन सभी की पॉइंट्स को आपको साथ-साथ में नोट करना है, याद रख लेना है। Teaching up to the at least fifth grade to be in the mother tongue और द रीजनल लैंग्वेज, ठीक है ना, up to the fifth class तक की स्टडी मदर टंग में ही होगी। And no language will be imposed on any student, ठीक है, कोई भी लैंग्वेज उन पर और इम्पोज नहीं की जाएगी। A new and comprehensive national curriculum framework for teacher education, ठीक है, इसका पहले आपको फुल फॉर्म देखना है। National curriculum framework for the teacher education, that is NCFTE 2021, will be formulated by the NCTE in consultation with NCERT. और इसके अलावा एक ये तो हो गया कि जो एक न्यू फ्रेमवर्क होगा टीचर एजुकेशन के साथ रिलेटेड जो हमारा अगले साल अप्लाई किया जाएगा, उसके बारे में बाद में इंफॉर्मेशन दी जाएगी कि उसमें क्या है। बाय द 2030, 2030 तक एम है कि the minimum degree qualification for teaching will be 4 year integrated B Ed degree. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है सभी टीचर्स के लिए कि by 2030 the minimum degree qualification for the teaching will be 4 year integrated B Ed degree. इसके बारे में बाद में और अच्छे से हमें इसके बारे में इंफॉर्मेशन दी जाएगी, तो हमें इसके बारे में वेट करना होगा, ठीक है।
Next is for the higher education. ये सभी बातें थी School Education के बारे में। अब हम बात करते हैं Higher Education में बहुत ही बड़े चेंजेस किए गए हैं, ठीक है। तो सबसे पहला है aims to increase the gross enrolment ratio. इसमें भी ग्रोस इनरोलमेंट रेशियो को बाय 50% इंक्रीज करना है, ठीक है, बाय द 2035, ठीक है। तो अगले, अगले जो है 15 इयर्स में, ठीक है ना, 15 सालों में 50% हमें इंक्रीज करना है GER को। GER मैंने आपको जैसे कि पहले ही बताया था, ये क्या होता है कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने इनरोल्ड होते हैं out of the total students, ठीक है। फॉर इंस्टेंस इन इंडिया में जो है वो इम्प्रूव होकर अभी कितना है, छब्बीस दशमलव तीन percent, twenty six point three percent है अभी के लिए। इसे 50% और अभी इंक्रीज करना पड़ेगा, ठीक है, अगले 15 सालों में। तो उसमें अनुमान, अ, उसमें अब क्या ऐड किया जाएगा, 3.5 करोड़ सीट्स, ठीक है ना, 3.5 करोड़ सीट्स ऐड की जाएँगी Higher Education में। ये एक बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी होगी सभी स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। इसका मतलब जो Higher Education में जितनी भी इंस्टीट्यूट्स आती हैं, जैसे कि आई आई टीज़, एन आई टीज़, बाकी सभी यूनिवर्सिटीज़, उन सभी में सीट्स को इंक्रीज़ किया जाएगा, ठीक है। बहुत ही अच्छी बात है ये। By the 2031 large multidisciplinary college in every district, कोशिश होगी गवर्नमेंट की कि एवरी डिस्ट्रिक्ट में, हर एक ज़िले में अगले 10 सालों में एक मल्टी डिसिप्लिनरी कॉलेज बनाया जाए, ठीक है। And the next is also very very important for all the students जो भी इस वक्त Higher Education को में है कि एमफिल को हटा दिया गया है। MPhil to be discontinued to pursue research. Research में पहले क्या होता था कि एमफिल का ऑप्शन भी होता था, ठीक है। All courses at UG, PG and PhD level to be, to be interdisciplinary, मतलब उनमें एक से ज़्यादा डिसिप्लिन्स की स्टडी की जाएगी, ठीक है। एंड एमफिल को हटा दिया गया है, बट इससे पहले क्या था कि जो स्टूडेंट रिसर्च में जाने की सोचते थे वो बहुत बार ऐसा भी सोचते थे कि हम पहले एमफिल को ज्वाइन कर कर देखें, अगर उसमें हमारा इंटरेस्ट अच्छा होगा तो हम फिर आके ए पी एच डी के लिए जाएँगे। बट अब एमफिल को हटाया जाएगा और गवर्नमेंट की यही कोशिश होगी कि यूजी और पीजी में, यानी कि जो हमारी ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन में ही रिसर्च वर्क को उसमें ही ऐड किया जाए, ठीक है। Fees to be regulated, fees को रेगुलेट किया जाएगा, ठीक है ना, फिक्स किया जाएगा। Single common entrance exam for all the colleges, सभी कॉलेजेस के लिए एक सिंगल कॉमन एंट्रेंस एग्जाम जो कि N T A national testing agency के द्वारा होगा, उसको रखा जाएगा। बट ये चीज़ ऑप्शनल होगी, ठीक है, मैं मैंडेटरी नहीं होगी, ठीक है। तो मतलब जो इंस्टीट्यूट्स होंगी उनके लिए ऑप्शनल होगी ये, ठीक है, वो इसमें से बाहर भी हो सकती हैं।
All institutes to be research institutes, सभी इंस्टीट्यूट्स में रिसर्च होनी चाहिए अगले 20 सालों में, ठीक है, 2020 तक सभी इंस्टीट्यूट्स को रिसर्च इंस्टीट्यूट्स बनाना है। Music arts literature to be taught in all the colleges, सभी कॉलेजेस में म्यूजिक आर्ट्स एंड लिटरेचर को भी पढ़ाया जाएगा सभी कॉलेजेस में, ठीक है। फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ को इंडिया में अपने कैंपसेस खोलने के लिए मौका दिया जाएगा। ऐसे लॉज बनाए जाएँगे कि टॉप हंड्रेड जो फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ हैं वो इंडिया में अपने कैंपस खोल सकें। ये भी एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी इंडियन स्टूडेंट्स के लिए अगर ऐसा हो जाता है तो, ठीक है। अगली चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट जो इसका पार्ट है, ठीक है, multiple entry and exit points with appropriate certification, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है कि multiple entry and exit points होंगे, यानी कि मान लीजिए कि अगर आपका डिग्री कोर्स जो है वो जैसे हमारी ग्रेजुएशन होती है थ्री इयर्स की है, अगर आप उसमें सिर्फ एक साल ही कंप्लीट करते हैं तो आपको एक सर्टिफिकेट मिल जाएगा, ठीक है, उस फील्ड का जो भी आपका होगा। अगर आप उसमें दो साल कंप्लीट करते हैं तो आपको एक डिप्लोमा का सर्टिफिकेट मिल जाएगा। अगर आप उसमें कंप्लीट करते हैं थ्री इयर्स तो आपको अपना बैचलर डिग्री का प्रोग्राम का सर्टिफिकेट मिल जाएगा। मतलब आप दो साल कंप्लीट कर कर भी छोड़ सकते हैं, आप वहाँ पर एक साल कंप्लीट कर कर भी छोड़ सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी बात है सभी स्टूडेंट्स के लिए। एंड ऐसा मे बी पोस्ट ग्रेजुएशंस में भी किया जाएगा, ठीक है। Curriculum of all the H E I यानी कि higher education institutes shall include credit based courses, ठीक है ना, क्रेडिट उनको दिया जाएगा सभी स्टूडेंट्स को, and projects in the projects in the area, उन सभी कोर्सेज में उनको प्रोजेक्ट्स ऐड करने होंगे जो कि, जो कि रिलेटेड होंगे with environment education, community engagement and value based education. मतलब एजुकेशन को और ज़्यादा प्रैक्टिकल बनाने की ही कोशिश की जाएगी, ठीक है। An academic bank of the credit, ठीक है, एक academic bank of the credit बनाया जाएगा, will be set up to enable digital storage of the credit. Students ने जो भी क्रेडिट्स अर्न किए हैं अपनी अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस में, उनका एक ऑनलाइन स्टोरेज बनाया जाएगा कि अगर हम अपना कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट चेंज करते हैं तो हमारी उस स्टोरेज से हमारे क्रेडिट्स को भी वो जो न्यू इंस्टीट्यूट होगी वो भी उन्हें यूज़ कर पाएगी, ठीक है। सो एक academic bank of the credits बनाया जाएगा, okay. E courses will be developed in eight regional languages, ठीक है, ई कोर्सेज होंगे जिनको के आठ अलग-अलग भाषाओं में भी बनाया जाएगा। एंड वर्चुअल लैब्स बनाई जाएँगी, ठीक है, जिसमें कि वर्चुअली आपको सभी कुछ दिखाया जाएगा, एक्सप्लेन किया जाएगा, ठीक है।
तो ये सभी इम्पोर्टेंट बातें थी जो कि National Educational Policy में हमें जानकारी मिलती है। School education and higher education में कुछ बड़े चेंजेस हुएंगे, होंगे आगे जाकर, उनके बारे में इसमें कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी। इसके बारे में अगर आपको और डिटेल में रीड करना है तो आप पीआईबी की ऑफिशियल साइट से इसे रीड कर सकते हैं या फिर आप Narendra Modi dot in site से इसे रीड कर सकते हैं। ये दोनों ऑफिशियल हमारी गवर्नमेंट की साइट्स हैं, वहाँ पर आपको डिटेल में इनके बारे में और डीपली अगर आपको रीड करना है पूरी जानकारी मिल जाएगी। अगर आपको कोई भी इसमें पॉइंट के बारे में जानकारी लेनी है अच्छे से, ठीक है। तो आपको इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करना है एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks for watching this video.